भिंड भारत के मध्य प्रदेश में उत्तर पूर्वी भाग में स्थित एक प्रमुख शहर है जो चंबल संभाग के अंतर्गत आता है। दोस्तों, यह शहर भौगोलिक रूप से बीहड़ उपजाऊ जमीन और घने जंगलों के लिए जाना जाता है। इस शहर का क्षेत्रफल चार हज़ार चार सौ उनसठ वर्ग किलोमीटर है और 2011 की जनगणना के अनुसार भिंड शहर की जनसंख्या 70 लाख के लगभग है। इस शहर का नाम भिंडी ऋषि के नाम पर ही इस शहर का नामकरण किया गया है। दोस्तों, अगर हम भिंड के इतिहास को खंगालें तो हमें पता चलता है यहाँ भारत के राजवंशों का वर्चस्व रहा है, जिनमें भदौरिया राजा प्रमुख थे, क्योंकि यह शहर भदौरिया ठाकुर राजाओं का गढ़ माना जाता है। उस समय पर भदौरिया राजाओं के नाम पर भिंड को भदावर भी कहा जाता था। दोस्तों, यह क्षेत्र पहले डकैतों के कारण भी पहचाना जाता था। भिंड युगों से ठगों, लुटेरों और डकैतों के प्रकोप से ग्रसित रहा है। शासन ज़्यादातर इन डकैतों को रोकने में विफल ही रहा, लेकिन अब यहाँ पर सब ठीक हो चुका है। सभी अब आज़ादी से जीते हैं। यहाँ के लोग भारत माता की सेवा में हमेशा तत्पर रहते हैं। अब यह शहर नई पहल कर रहा है। यहाँ बहुत ही घने जंगल पाए जाते हैं और जंगल में जंगली जानवरों का रैन बसेरा है। यहाँ पर बहुत सारे पर्यटन स्थल हैं, जैसे कि राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य भिंड से 22 किलोमीटर की दूर चंबल नदी पर स्थित है, जो भारतीय घड़ियालों, मगरमच्छों और गंगा डॉल्फिनों के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। इस अभ्यारण्य की स्थापना सन 1978 में की गई थी। इसका क्षेत्रफल चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर है। इस अभ्यारण्य की सीमा तीन राज्यों से लगती है, जिसमें हमारा मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के साथ लगती है। खनिज संपदा के क्षेत्र में भिंड जिला समृद्ध नहीं है। यहाँ सिर्फ चूना पत्थर पाया जाता है। यहाँ पर सीमेंट कारखाना भी है। भिंड जिला मुख्य रूप से कृषि प्रधान जिला है। यहाँ की भूमि उपजाऊ है। यहाँ की प्रमुख फसलें सरसों और गेहूं हैं। यहाँ फसलों की सिंचाई का प्रमुख साधन नदियाँ हैं। यह शहर समुद्र तल से 140 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह शहर भोपाल से 517 किलोमीटर दूर है और भारत की राजधानी दिल्ली से 374 किलोमीटर दक्षिण पूर्व की तरफ राष्ट्रीय राजमार्ग 44 पर है। दोस्तों, भिंड जिले में नौ तहसील हैं, जैसे भिंड, अटेर, लाहार, महगांव, महोना, मऊ, रौन, गोहद, गोरमी। दोस्तों, यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल हैं जैसे भिंड का किला। यह एक ऐतिहासिक स्थल है। यह भिंड के राजाओं के शौर्य की निशानी है। इस प्राचीन किले में आपको ऐतिहासिक से जुड़ी वस्तुएं मिलेंगी और आपको प्राचीन काल की वेशभूषा से अवगत कराएंगी। दोस्तों, दूसरे नंबर पे है हमारा गौरी तालाब। यह भिंड जिले का मुख्य पर्यटन स्थल है। यहाँ लोग तालाब की सुंदरता और सनसेट देखने आते हैं। यह भिंड शहर के बीचों बीच बहुत ही बड़ा तालाब है। यहाँ पर आप बोटिंग का भी मजा ले सकते हैं।
दोस्तों, तीसरे नंबर पे है हमारी नक्षत्र वाटिका। यह पार्क बहुत ही मनमोहक व खूबसूरत है। यहाँ पर आप अपनी फैमिली व फ्रेंड्स के साथ आ सकते हैं। यहाँ पर आप लाइटनिंग व फव्वारे बहुत खूबसूरत लगते हैं। चौथे नंबर पे है हमारा वनखेश्वर मंदिर। यह भिंड जिले का धार्मिक मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर का शिवलिंग पृथ्वीराज चौहान द्वारा स्थापित किया गया था। यह मंदिर में प्राचीन अखंड ज्योति हमेशा जलती रहती है। इस मंदिर में महाशिवरात्रि के दिन मेले का आयोजन किया जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है। तो दोस्तों, इसके अलावा आप गोहद का किला भी देख सकते हैं और अटेर का किला भी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आप रोज़ रोज़ नई नई वीडियो का आनंद ले सकें।